तो भाई ये है लेटेस्ट Crdroid का nine point one update Redmi K twenty Pro के लिए, जो कि स्टार्टिंग में फेब के आ चुका है। और ये वाले जो Crdroid के अपडेट्स हैं ना, बेसिकली एक मंथ में दो तीन बार आ जाते हैं एक डिवाइस के लिए। तो इसमें कैसे चेंजेस है, कैसी ऑप्टिमाइजेशन है, क्या फिक्सेस हैं, क्या कुछ इंक्लूडेड है, कैसी गेमिंग ऑप्टिमाइजेशन है, चलिए बात करते हैं। पहले चलेंगे अबाउट फोन पेज में। तो ये Crdroid का लोगो है, एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन के साथ Crdroid version nine point one है, जनवरी का सिक्योरिटी पैच लेवल। उसके बाद यहाँ पे बुलेक्स कर्नल है फेब फाइव से अपडेटेड। उसके बाद बिल्ड डेट भी आपको फेब फाइव देखने को मिल जाती है। और फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको जो है डिवाइस आपका सर्टिफाइड मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे वाइड वैन एल वन है, गूगल फोटोज में स्पूफिंग मिलेगी भाई। और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से ये जो है चार्जिंग स्पीड मिल जाती है। रोम को जब मैंने नॉर्मली यूज किया तो एक्टिव रेन काफी अच्छा है एंड आइडल रेन भी काफी अच्छा है एंड डीप स्लीप भी वर्किंग है। उसके बाद सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ में अठासी परसेंट तक आपका सीपीयू थ्रॉटल करेगा। और एंटुटू स्कोर्स यहाँ पे रन नहीं होते, मैंने इसको ट्राई किया, क्लियर डेटा भी करके देखा तो यहाँ पे ये स्टक हो जाता है एक टाइम के बाद। और यहाँ पे जो आपके गीक बेंच फाइव के स्कोर्स हैं वो आप देख सकते हो एंड साथ में जो वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स हैं वो भी आप देख सकते हो। बाकी के प्रोफाइल्स आपको मिल जाते हैं, तो मैंने उनको यहाँ पर जो है परफॉर्मेंस मोड के ऊपर इनेबल कर रखा था, तो इन सब चीज़ों को आप जो है कंसीडर कर लेना। ये सेकंड रोम है जिसमें आपको miui camera मिल जाता है, एक एवोल्यूशन एक्स है और यहाँ पे आपको लाइका वाला कैमरा मिलेगा। बेसिकली miui वाला ही टेस्ट है। और यहाँ पे four K sixty F P S है, पोर्ट्रेट वर्किंग है और यहाँ पे प्रो लेंसेज का ऑप्शन भी मिलेगा। Night sight up to two X है। उसके बाद स्लो मोशन वीडियोस आपको मिल जाती हैं up to I think ten eighty P nine sixty F P S में। तो सभी चीज़ें आपको वर्किंग मिलेंगी। और अगर आप L M C eight point four को ट्राई करना चाहते हो, जिसका वीडियो भी अपलोड हो चुका है, तो यहाँ पर भी ऑलमोस्ट सारे मोड्स आपके वर्किंग है। लाइक मैं स्लो मोशन वीडियोस भी चेक करवा देता हूँ, up to one by eight X तक आप रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड जो नॉर्मल वीडियोज है वो four K sixty F P S में काफी अच्छे से रिकॉर्ड ये कर लेगा। रोम में वैसे जी एप्स इंस्टॉल्ड नहीं मिलते, तो आपको इंस्टॉल करना होगा separately. First of all device में अगर आप यहाँ पे क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करते हो तो यहाँ पे कोई लैग नहीं आएगा, ऑप्टिमाइजेशन काफी अच्छी है। उसके बाद ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशंस आप यहाँ पे देख सकते हो, कुछ ऐसे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे भी कोई लैग नहीं मिलेगा, यहाँ पे भी ऑप्टिमाइजेशन अच्छी है। And as you can see जो एनिमेशंस हैं उनमें फ्लुएंसी आपको मिल जाएगी, बट ये पिक्सल वाले एनिमेशंस आपको नहीं मिलते, ये ए ओ एस पी वाले आपको मिलेंगे जो कि आप क्लियरली चेकआउट कर सकते हो। और ये वेनिला बिल्ड में कुछ ऐसे ही एनिमेशंस होते हैं, बट यहाँ यहाँ पे जो है स्मूथनेस आपको फील होगी, कोई भी इश्यूज आपको नहीं आने वाले। एंड यहाँ पे रिसेंट्स मेन्यू चेकआउट कर सकते हो, ये भी काफी सुपर फ्लूइड है और हैप्टिक्स आपको मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड में गूगल कार्ड्स नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने इसको इनेबल या फिर इंस्टॉल नहीं किया। और यहाँ पे Crdroid होम नेम से लॉन्चर है, तो यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। रिसेंट्स में मेमोरी इन्फो है और मिसलेनियस में टास्क बार और हिडन एंड प्रोटेक्टेड ऐप्स भी आप एक्सेस कर सकते हो। वैसे मोटोरोला की ओर से डॉल्बी एटमॉस रोम में आपको मिल जाता है, जिसको अगर आप यूज करना चाहते हो तो इसका डेडिकेटेड ऐप आपको मिल जाएगा, तो इसको आप ट्राई कर सकते हो। अब सेटिंग्स में चलेंगे, यहाँ पे आपको जो है ऐप्स में मैं चेकआउट करवा देता हूँ, कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं मिलेंगे। बैटरी में आपको यहाँ पर के प्रोफाइल्स मिल जाती हैं, जिसको मैंने परफॉर्मेंस मोड के ऊपर इनेबल कर रखा था। बैटरी यूसेज का ग्राफ एंड्रॉइड इलेवन से अपडेटेड है। और साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको सारे ऑप्शंस नहीं मिलते, हैप्टिक्स आपको मिल जाएंगे वैसे तो।
बट यहाँ पे वो वाले चेंजेस नहीं मिलते डायरेक्ट वाले, और ना ही क्लियर स्पीकर का ऑप्शन है, तो पर है वॉल्यूम कंट्रोल से ही आपको काम चलाना पड़ेगा। अब डिस्प्ले में आओगे तो यहाँ पे लाइव डिस्प्ले है और यहाँ पे एंटी फ्लिकर मोड है, कलर कैलिब्रेशन, पिक्चर एडजस्टमेंट है, ये कलर्स के ऑप्शंस हैं। और यहाँ पे टैप टू वेक है, टैप टू स्लीप आपको मिलेगा, प्रिवेंटल एक्सीडेंटल वेकअप है। और यहाँ पे जो आपका वॉलपेपर एंड स्टाइल ऐप है इसमें आपको maximum grid six cross ten तक मिलेंगे। थीम्ड आइकॉन आप इनेबल कर सकते हो। सिक्योरिटी की बात करेंगे भाई, और यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑफ एफ ओ डी भी देखने को मिल जाता है। एज you can see कुछ इस तरीके से आपको एफ ओ डी की स्पीड देखने को मिलती है। और यहाँ पे जब आप स्क्रीन ऑफ एफ ओ डी को इनेबल करते हो ना तो आपको यहाँ पर पहले ए ओ डी आपको देखने को मिल जाता है और स्क्रीन ऑन के साथ में भी काफी ज्यादा फास्ट है। अब Crdroid सेटिंग्स में सारे चेंजेस आपको सेम मिलेंगे, वाईफाई स्टैंडर्ड आइकॉन्स हैं या फिर कलर्ड आइकॉन्स हैं, और बैटरी स्टाइल्स भी अच्छे खासे आपको मिल जाते हैं। क्विक सेटिंग्स के अंदर भी सेम चीजें आपको मिलेंगी जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस कर रखी थी इसके प्रीवियस अपडेट में। बट यहाँ पे जो है आपको एफ ओ डी के रिगार्डिंग आइकॉन पिकर का भी ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे स्क्रीन ऑफ एफ ओ डी का भी ऑप्शन है और कस्टमाइजेशंस आपको मिल जाती हैं। और ये आपको जो है कंट्रोल्स मिल जाएंगे लॉक स्क्रीन पे, तो इनको आप इनेबल कर सकते हो। Then navigation के ऑप्शंस हैं, then buttons आपको मिल जाएंगे जिसमें पावर मेन्यू में एडवांस रीस्टार्ट है और यूजर इंटरफेस में सारे के सारे ऑप्शंस मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किए थे वीडियो में, तो ये आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे इन कॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस हैं और यहाँ पे higher F P S unlock कर सकते हो। यहाँ पे फोटो स्पूफिंग आपको मिल जाती है जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, और गूगल सर्विसेज इनेबल डिसेबल करने का ऑप्शन है, पैरेलल स्पेस है, स्मार्ट चार्जिंग है, स्वाइप टू स्क्रीनशॉट है, बाकी वेदर वगैरह भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। सिक्योरिटी में चले बेसिकली सिस्टम में, तो यहाँ पे आपको जो है जेस्चर्स की ऑप्शंस मैं चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर भी ऑलमोस्ट सारे के सारे चेंजेस आपको सेम मिलेंगे, बट सोर्स साइड से कुछ थोड़े मोटे चेंजेस आपको इंटरनली यहाँ पे देखने को मिलते हैं जिनको हम रीड नहीं कर सकते। मैंने बी जी एम आई प्ले किया और यहाँ पे परफॉर्मेंस उतनी तगड़ी मेरे को नहीं मिली, ना ही उतना तगड़ा रिस्पॉन्स मिला मेरे को बी जी एम आई में, तो ये रोम आप अवॉइड कर सकते हो गेमिंग के लिए और कोई और रोम ट्राई कर सकते हो। बी जी एम आई अगर आप खेलना ही चाहते हो तो भाई मैंने ऑलरेडी काफी सारे वीडियोस बना रखे हैं miui ओरी सीरीज पे, और ओरी से याद आया सेवन पॉइंट जीरो का वीडियो कल आपको मिलेगा। सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।